Hello दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको पुरुषों से जुड़े 10 अमेजिंग फैक्ट की जानकारी देंगे। बने रहिए वीडियो के साथ एंड तक। वैज्ञानिकों ने पुरुषों और महिलाओं के दिमाग की तुलना करने के दौरान पाया कि दोनों का दिमाग अलग अलग तरीके से काम करता है। किसी कार्य पर दिमाग लगाते समय मर्द अपने मस्तिष्क के केवल एक साइड का उपयोग करता है, वहीं महिलाएं एक ही समय में मस्तिष्क के दोनों हिस्सों का इस्तेमाल करता है। इसी वजह से वे मल्टीटास्किंग में ज़्यादा निपुण होती है। फैक्ट नंबर 10, पुरुषों की तुलना में महिलाएं ज़्यादा खुश रहती है। इसका कारण महिलाओं में पाए जाने वाला मोनोएमीन ऑक्साइड ए नामक जीन है। इसी जीन के प्रभाव से महिलाएं अधिक खुश रहती है। फैक्ट नंबर 9, एक पुरुष के बारे में अक्सर कहा जाता है कि उनको गुस्सा ज़्यादा आता है। आदमी अपने गुस्से को शारीरिक रूप से व्यक्त करता है, जबकि महिलाएं उसे मौखिक रूप से व्यक्त करती है। फैक्ट नंबर 8, पुरुषों को महिलाओं से ज़्यादा पसीना आता है और जिनको ज़्यादा पसीना आता है वह शारीरिक रूप से बहुत ही फिट होते हैं। फैक्ट नंबर 7, दोस्तों पुरुष जो है महिलाएं से ज़्यादा झूठ बोलती है। एक पुरुष दिन में 6 बार झूठ बोलती है, जबकि महिलाएं दिन में 3 बार ही झूठ बोलती है। फैक्ट नंबर 6, लड़कों को लड़कियों की तुलना में अटेंशन डिफिसिट डिसऑर्डर होने की संभावना 3 गुना ज़्यादा रहती है। फैक्ट नंबर 5, पुरुषों के बारे में एक फैक्ट है कि महिलाओं की तुलना में पुरुषों में गणितीय क्षमता को प्रभावित करने वाला दिमाग का हिस्सा बड़ा होता है। गणित और ज्यामितीय कौशल को कंट्रोल करने वाला मस्तिष्क का भाग पुरुषों में लगभग 4 साल पहले ही विकसित हो जाता है। फैक्ट नंबर 4, वयस्क पुरुषों का दिमाग महिलाओं के दिमाग की तुलना में कुल आकार से लगभग 10% बड़ा होता है, क्योंकि आमतौर पर मर्दों में महिलाओं की तुलना में कद और मसल मास ज़्यादा होता है। शरीर को नियंत्रित करने के लिए अधिक न्यूरॉन्स की आवश्यकता होती है। फैक्ट नंबर 3, 1900 के दशक से पहले दुनिया भर के देशों में महिला नर्सों की तुलना में पुरुष नर्स कई ज़्यादा सामान्य थे। फैक्ट नंबर 2, अपने पूरे जीवन काल में एक औसत पुरुष लगभग 6 महीने का समय सेविंग में गुजार देता है। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों अमेरिका में महिलाओं और पुरुषों की तुलना में 500 पुरुषों के ब्रेस्ट कैंसर से मरने की संभावना है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि महिलाओं और पुरुषों में कितना अंतर है। दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।